की छाबुदाने के किषुडी बनाने में हमें लगने वाला है साबुदाना ज 멋있ंसे आपको चार से पांच गंटे तक भीगो के रखना है यह मैंने भीगो रख्धा थाइ आbelदू गीला मैंने टमाटर दो लिया था और अलु एक बड़ा लिया है वह आपको जैसा कॉंट्टी बनाना उस बेसिस पर आप काट सकते हैं मैंने कड़ाई रगती है गरम होने के लिए उसके बाद हम इसमें डालेंगे घी हमने गी डाल लिया है और इसमें मैंने लाला है एक छिट की जीरा जीरा को थोड़ा सा पकने लेंगे मीडियों फ्लेम पर ही आपको ये बनाना है जीरा पक चुका है महेकारी है तो अब हम डाल देंगे आलू जो हमने कट किया था आलू इसलिए क्योंकि आलू में पहले पकाना बढ़ेगा पाच मिनुट तक पाच मिनुट तक पाच मिनुट तक मैंने पाच मिनुट पताले डाले इसमें आप्शनल है डालना है डाले ने डालना मन डाले अबं मिर्ची भी डाल देंगे में चीज इसलिए अभी डाल रहे हैं कि वह एकदम से पक्के या जले में ही इससे का फ्लीवर गी अंदर रहेगा जैसे कि आलू पक गया है हमने इसे पात्स दस्मान पर चलाय था अब हम इसमे डाल दे हैं जो टामाट्ट मैं तरं हमें काटे खाएं नहीं तुछएक जैसे नगे थे हैरने आटारें में कारवे थे गाएं पयाइले। इससको पाया है है इस नगे इस पताई we are attak कि दख देंगे पाच मेंट के लिए कि हांच मेंट हो गया हम खूलेंगे ज़िए देखिया आब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी लाल मेंट कि मेरी तीखी वाले नहीं है कलरवानी है सह जओ कि राले पे सया हूा हम तो इसमें क्लार मेंसों जब हमेरे सब्णे लुणसिएऊस्थ साइब नहीं है अब खोलते हैं अब तो अब अब दालेंगे नमक अभी डाल देंगे के स्वादन निशा डालना आपको इतने कॉन्टिटी है वो फोच के अब अब आप कुच्छे के अब गज़ाना आपको आपको यसी चलाना हमें निशाना पखना आपको अभी जिए खेगे नम्मक नम्योंक खेगत अब दालेंगे स्यस्दी स्पाख हुता हुटा है तो अब हम जाल देंगे इसमें शाबो दाने तो अब हमें शाबो दाना ले लिया है अब हम इसे अच्छे से चला लेंगे मिक्स कर लेंगे अच्छे से एक दभ तो मैंने मिक्स कर लिया है अब हम इसे डग देंगे 10 मिनिट के लिए 10 मिनिट हो गया है और हम इसे खोल लिया है यह कि तक खिला खिला बना हुआ है अब हम इसमें जो नीड़ी था वो डगार देंगे पुरा और हम धनिया भी डाल देंगे इसमें अभी अब इसे पूरा अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो फ्रेंड्स रेखिए यह किता सही लग रहा है बनके रेडी है मेरा शाबुदाने की खिचली बहुत जादर टीस्टी लग रही है अब हम गैस बंद कर लेंगे और मैं आपको सर्फ करके बताती हो तो फ्रेंड्स मैंने अपना शाबुदाने खिचली को सब कर लिया है दही के साथ सब किया है और धनिये की अटीसरी गानिश किया है तो आपको मेरा यह साबुदाने का रेसिपी कैसा दगा यह प्लीज और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ने किया है तो जितना जल्डी उतना जल्डी कर लीजिए और प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए ज्यादा पसंदा है तो शेर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स में थैंक यू